Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म कंपटीशन कम्युनिटी में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं एफटीआर सीरीज में रीजनिंग सब्जेक्ट की। अगर हम बात करें तो आज हम लोग यहाँ पे पार्ट फाइव डिस्कस करने वाले हैं। और अगर मैं बात करूं टॉपिक्स की जो आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं तो शब्दों का तार्किक क्रम, नेक्स्ट वन इज योर न्याय निगमन, कथन एवं निष्कर्ष और कथन एवं कार्यवाही। यदि हम इंग्लिश में इसकी बात कर लें तो शब्दों का तार्किक क्रम यानी कि लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स, न्याय निगमन यानी कि सिलोगिज्म, कथन एवं निष्कर्ष स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, कथन एवं कार्यवाही यानी कि statement and course of action. तो देखते हैं आज की सीरीज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। यहाँ पे हम बात करेंगे अप्रोच की कि हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए एग्जाम में। यदि इस प्रकार के क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं तो हम कैसे आसानी से उसको हल कर सकते हैं और क्या-क्या समस्याएं हमारे सामने आती हैं जब इस प्रकार के प्रश्नों को हम हल करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो आपका अप्रोच होना चाहिए, यहाँ पे जो सबसे ज्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है वो होने वाला है आपका ऑप्शन दूसरा, आपका कॉमन सेंस। दोनों की हम बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है गरीबी, जनसंख्या, मृत्यु, बेरोजगारी और रोग। यानी कि हम बात करें यहाँ पे किसी भी पर्टिकुलर चीज की अगर बात कर लीजिए, चाहे आप गरीबी की बात कर लीजिए, चाहे आप मृत्यु की बात करिए, चाहे आप बेरोजगारी की करिए या फिर रोग की करिए, ये चीजें तभी संभव है जब क्या होगी, जनसंख्या होगी। अगर जनसंख्या ही नहीं होगी तो ये चीजें पॉसिबल ही नहीं है। जनसंख्या ही नहीं है तो बेरोजगारी किस बात की, जहां पॉपुलेशन है वहीं तो अनएम्प्लॉयमेंट होगा। तो यदि हम बात करें यहाँ पे जनसंख्या, तो जनसंख्या आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन और टू आपके पास क्या बच जाते हैं, विकल्प बच जाते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे, देखो बीमारी होगी तो क्या होगा, मृत्यु होगा। बीमारी होगी तो क्या होगा, मृत्यु होगी। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे बीमारी यानी कि रोग की, तो रोग जो है वो पहले आएगा। रोग जो है वो क्या आएगा, पहले, यानी पांच पहले आएगा, तीन बाद में आएगा, पांच पहले आएगा, तीन बाद में आएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे आप विकल्प दो क्या कर सकते थे, आंसर मार्क कर सकते थे। यानी कि ये बताओ मृत्यु के बाद रोग होता है क्या, मृत्यु आदमी की पहले हो गई, रोग बाद में होगा। तो यानी कि आप अगर कॉमन सेंस लगाते तो आपको यहाँ पे डायरेक्टली ही ऑप्शन मिल जाता है। आपको पूरे वर्ड्स को प्रॉपर अरेंज करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन कई बार आपको ऐसे भी विकल्प देखने को मिलते हैं जो काफी कॉम्प्लिकेटेड या काफी क्लोज होते हैं, जहां पे आपको ऑप्शन लगाना थोड़ा सा क्या हो जाता है, कठिन हो जाता है। यानी कि अगर हम सीक्वेंस की बात करें तो ऑप्शन से आपको सीक्वेंस लगाना थोड़ा सा कठिन हो जाता है, दिक्कत आती है। तो उस प्रकार के भी हम विकल्पों के साथ में क्वेश्चन को देखने वाले हैं। यहाँ पे यदि हम प्रॉपर सीक्वेंस की बात करें तो देखो जनसंख्या है, जनसंख्या के बाद क्या है, बेरोजगारी है, बेरोजगारी से आएगी गरीबी, गरीबी है तो रोग होगा, यानी कि लोगों के पास पैसे नहीं होंगे, अच्छे खाने के नहीं होंगे, ठीक है। तो फिर उसके बाद क्या होगा, रोग होगा तो मृत्यु। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो two four one five three आपका जो क्या हो जाएगा, सही सीक्वेंस हो जाएगा, यानी कि टू फोर वन फाइव थ्री। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले क्या आएगा? नवजात, यानी सबसे पहले क्या आएगा? नवजात। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले क्या आएगा? नवजात, यानी कि ऑप्शन नंबर टू। अच्छा, टू यहाँ पे भी दिया हुआ है और टू आपको थ्री में भी दिया हुआ है, ठीक है। अब हम यदि बात करें यहाँ पे तो टू के बाद क्या आएगा? थ्री आ जाएगा। टू के बाद क्या आ जाएगा? थ्री आ जाएगा, यानी कि नवजात के बाद शिशु, शिशु के बाद क्या आ जाएगा? लड़का आ जाएगा। कॉम्प्लिकेशन कहाँ है? फाइव और वन में। तो ये बताओ पहले किशोरावस्था आती है या बंदा पहले क्या होता है? वयस्क होता है। तो इसके लिए समझिए जो एज होता है आपका थर्टीन से लगभग आप सेवनटीन मान सकते हैं, यानी कि थर्टीन से जो सेवनटीन का एज होता है उसको हम किशोरावस्था की उम्र या किशोरावस्था की आयु मानते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो किशोरावस्था है वो पहले आएगी, जो किशोरावस्था है वो पहले आएगी और बंदा वयस्क जो है वो बाद में होगा, यानी कि यहाँ पे जो आपका विकल्प बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर टू। बात कर लेते हैं हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। तो यदि हम बात करें इस क्वेश्चन की, यदि हम बात करें इस क्वेश्चन की तो यहाँ पे आपको दिया गया है पेड़, बीज, फूल, फल और पौधा। तो ये तो हमें पता है देखिए कि फूल आएगा फिर फल आएगा और इनका अस्तित्व क्या होगा? पौधा और पेड़ आने के बाद होगा। तो यहाँ पे अगर हम फूल और फल की बात करें, जैसे कि तीन के बाद क्या आना चाहिए? चार आना चाहिए। तो जिन ऑप्शन में तीन के पहले चार आपको दिखाई दे रहा होगा, जैसे यहाँ पे तीन के पहले चार आपको ऑप्शन नंबर दो में दिखाई दे रहा है, तीन के पहले चार आपको ऑप्शन नंबर दो में दिखाई दे रहा है, तीन के पहले चार आपको ऑप्शन नंबर तीन में दिखाई दे रहा है। यहाँ आपको तीन के बाद में चार दिख रहा है, यहाँ भी आपको तीन के बाद में चार दिख रहा है। लेकिन अब ये बताइए सबसे पहले फूल आ सकता है क्या? सबसे पहले फूल नहीं आ सकता, तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा? कैंसिल। यानी कि फूल आने के बाद बीज आएगा, फूल आने के बाद पेड़ पौधे होंगे क्या? ऐसा नहीं है। यानी कि यहाँ पे जो आपका आंसर बनेगा ये बनेगा आपका ऑप्शन नंबर एक। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। यदि हम अगले क्वेश्चन की बात करें, ये काफी आपका कॉम्प्लिकेटेड या कह सकते हैं अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें परिवीक्षा, तो सबसे पहले बात जब मैं बात कर रहा था यहाँ पे इंग्लिश मीडियम में जब मैंने सेम क्वेश्चन कराया तो वहां पे मैंने ये चीज डिस्कस करी थी कि कई बार हमें क्या होता है, मीनिंग्स नहीं पता होती। और वहां पे मैंने ये भी कहा कि ना केवल अंग्रेजी में, ना केवल आपका इंग्लिश में, बट आपका हिंदी में भी कहीं ना कहीं आपको कई बार ऐसे वर्ड्स देखने को मिल जाते हैं जिनका अपने को मीनिंग नहीं पता होता। तो आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको परिवीक्षा का मतलब नहीं पता होगा। या फिर अगर हम बात करें साक्षात्कार की, चयन की, नियुक्ति की, विज्ञापन और फिर आवेदन, यानी कि ये आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं। अब हम बात करेंगे इनके सीक्वेंस के ऊपर। तो अगर हम सीक्वेंस की बात करें, यानी कि चयन की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है? सिलेक्शन की बात कर रहा है, नियुक्ति की बात कर रहा है, यानी कि अपॉइंटमेंट की बात की जा रही है।
तो यदि हम बात करें यहाँ पे इनके सीक्वेंस की, तो सबसे पहले हमें पता है कि क्या होता है, हम एग्जाम देंगे तब तो सेलेक्ट होंगे। और एग्जाम की अगर हम बात करें तो हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। जैसे आप लोगों ने भी क्या किया है, अप्लाई किया है और आपके एग्जाम होने वाले हैं, एग्जाम की डेट आपको पता है। तो सबसे पहले अप्लाई करने से पहले क्या आता है, एडवर्टीजमेंट आता है, यानी कि नोटिस आती है या फिर विज्ञापन आता है। विज्ञापन के बाद हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। विज्ञापन के बाद हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं, यानी कि आवेदन करते हैं। आवेदन के बाद अगर हम क्या हो जाते हैं, सेलेक्ट हो जाते हैं, तो हमारा क्या होता है, इंटरव्यू होता है, यानी कि साक्षात्कार होता है। इंटरव्यू के बाद हम क्या होते हैं, फाइनली सेलेक्ट होते हैं। और सिलेक्शन के बाद क्या होती है, हमारी नियुक्ति होती है। और नियुक्ति के बाद हम क्या करते हैं, प्रोबेशन पीरियड, यानी कि क्या, परिवीक्षा अवधि हम क्या करते हैं, सर्व करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका सीक्वेंस बनेगा, यानी कि सबसे पहले हम बात करें तो विज्ञापन आएगा। अगर आप इसको ऑप्शन के साथ जाते हैं तो देखिए यहाँ भी आपको विज्ञापन, यहाँ भी विज्ञापन, यहाँ भी विज्ञापन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अभी आप एलिमिनेट नहीं कर सकते थे। विज्ञापन के बाद आप क्या करेंगे, आवेदन करेंगे। तो आवेदन आपको तीनों में छह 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 देखने को मिल रहा है। इसके यदि हम बाद की बात करें तो आपको दिया गया है साक्षात्कार, यानी कि दो यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है, दो यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है, यानी कि ये ऑप्शन आपका क्या हो गया, एलिमिनेट। अच्छा, इन इन दो, इन दोनों का ऑप्शन की बात करें तो देखो यहाँ पे ये ऑप्शन तो आपका पहले ही एलिमिनेट हो चुका है। अब यहाँ पे पाँच छह दो, पाँच छह दो का आपका सीक्वेंस चल रहा है, पाँच छह दो, पाँच छह दो का आपका सीक्वेंस चल रहा है, यानी कि दो ऑप्शन आपके पास बचे हुए हैं। अब यहाँ पे आपको तीन और चार, तीन और चार में आपको क्या करना है, चुनना है, चयन करना है। तीन और चार की अगर हम बात करें तो पहले चार आएगा कि पहले तीन आएगा, तो यानी कि पहले आपका क्या आएगा, चयन होगा कि पहले नियुक्ति होगी। तो भाई साहब पहले क्या होगा, चयन होगा, पहले चयन होगा तब क्या होगी, नियुक्ति होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर जो बनेगा आपका सही विकल्प बनेगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। तो ऑप्शन तो आपके लिए यहाँ पे हेल्पफुल है ही है, लेकिन साथ ही साथ आपको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज होना भी आवश्यक है। और ये आपको कहीं बाहर से क्वेश्चन नहीं पूछा है, ऐसा ऐसा यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है कि आप बिल्कुल आपके लिए नई चीजें हैं। आप इन्हीं क्या कर रहे हैं, आप कहीं ना कहीं इन सारे प्रोसेस से होकर के गुजर रहे हैं और ये आपके लिए बिल्कुल फैमिलियर सी चीजें हैं। तो ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, बस ये है कि हम चीजों को ध्यान नहीं देते और कई बार इस चक्कर में हम क्या करते हैं, गलत ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं, गलत ऑप्शन चूज कर लेते हैं। क्लियर? तो बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगले यदि मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूं, चलिए अगर हम बात करें इस प्रश्न की, तो ये प्रश्न आपका न्याय निगमन यानी कि सिलॉग सेक्शन से देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए वेन डायग्राम की हेल्प से क्वेश्चन को हम सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ पुस्तकें बैग है, यानी कि सम ए आर बी, यानी कुछ पुस्तक क्या है, बैग है, तो कुछ ए बी के लिए जो आपका वेन डायग्राम बनता है वो कुछ इस प्रकार बनता है। तो ये हो गया आपका कुछ पुस्तक क्या हो गए, बैग।
नेक्स्ट आपको दिया है सभी बैग कॉपियां हैं, यानी कि जब हम क्या करते हैं सभी ए बी है तो उसके लिए जो स्ट्रक्चर का हम लोग यूज करते हैं सभी बैग क्या है, कॉपियां है, तो ये हो गया आपके सभी बैग क्या हो गई, कॉपियां हो गई। अगला आपको दिया है कुछ कॉपियां पेंसिल है, यानी कि फिर से आपको सम ए आर बी देखने को मिल रहा है, यानी कुछ कॉपियां क्या है, पेंसिल है। क्लियर। अब हम बात करेंगे यहाँ पे निष्कर्ष की, तो निष्कर्ष आपको दिया गया है कुछ पुस्तकें पेंसिल है, यानी कि यहाँ पे कुछ पुस्तकें क्या है, पेंसिल है, तो इनके बीच वैसा ही रिलेशन है जैसे हम बात करें सम ए आर बी और सम बी आर सी, यानी कुछ ए क्या है बी है और कुछ बी क्या है सी है, यानी कि हम कहें ए दोस्त है किसका, बी का, और बी दोस्त है किसका, सी का। फिर हमने कहा ए और सी क्या है, मित्र हैं या दोस्त हैं, तो आप क्या कहेंगे, हम बता नहीं सकते, ए और सी दोस्त हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। इन द सेम वे यहाँ पे पुस्तक आपकी पेंसिल हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, इसलिए हम इसको सही कंक्लूजन नहीं कंसीडर करेंगे। हालांकि ये बैंकिंग की जब बात करेंगे तो वहां पे कांड से इसको हम कंसीडर करते हैं, वहां पे आपको आइदर और केस भी देखने को मिलता है जो कि आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो उसको जब मैं बैंकिंग का कोर्स कवर अप कराऊंगा तो वहां पे बिल्कुल डिटेल में इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताता चल रहा हूँ। तो यानी कि इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे कि ये कंक्लूजन आपका अनुसरण कर रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कुछ कॉपियां क्या है, पुस्तक है, यानी कि कुछ कॉपियां क्या है, पुस्तक है। तो ये है आपके कॉपियों का सेक्शन। और कॉपियों और पुस्तक का अगर हम रिलेशन देखें तो देखिए पुस्तक और बैग का ये कॉमन पार्ट है, तो पुस्तक और बैग का ये कॉमन पार्ट था और बैग पूरा का पूरा क्या हो गया, कॉपी हो गया। इसका मतलब पुस्तक का ये कॉमन पार्ट भी क्या हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा। इट मीन्स कॉपी का भी कुछ पा, पार्ट क्या है, पुस्तक है, और पुस्तक का भी कुछ पार्ट क्या है, कॉपी है। यानी कि सम ए आर बी की अगर हम बात करें, जब कुछ ए क्या है, बी की बात करते हैं हम, बी है, तो अगर हम कहते हैं कि कुछ ए बी है तो ये बात भी उतनी सही जितनी कि कुछ बी ए है। तो इन द सेम वे यहाँ पे अगर हम बात करें कुछ पुस्तक कॉपी है तो ये बात भी उतनी ही सही जितने की कुछ कॉपी क्या है, पुस्तक है। यानी कि यहाँ पे जो आपका आंसर बनेगा वो बनेगा केवल निष्कर्ष दो क्या करता है, अनुसरण करता है। चलिए अगर हम बात करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की, तो ये आपका बोला है सभी सोना प्लेटिनम है, यानी कि ऑल ए आर बी का यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाएंगे तो सभी गोल्ड क्या हो गए, प्लेटिनम हो गए। नेक्स्ट वन आपको दिया है कोई प्लेटिनम चांदी नहीं है, यानी कि कोई भी प्लेटिनम का पार्ट क्या नहीं है, चांदी नहीं है, यानी कि सिल्वर नहीं है। इसको मैं सी से ही डिनोट करता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, और ये सोना को मैं एस से डिनोट करता हूं। ये हो गया आपका चांदी, चलिए या सी एच लिख देता हूं। फिर बोला है कुछ हीरा चांदी है, यानी कि कुछ जो आपका हीरा है यानी कि डायमंड है वो क्या है, चांदी है। तो ये आपका स्ट्रक्चर बन गया है। अब हम इस स्ट्रक्चर के बेस पे क्या करेंगे, कंक्लूजन निकालेंगे, यानी कि निष्कर्ष निकालेंगे। तो निष्कर्ष में आपको दिया गया कुछ सोना चांदी है, यानी कि अगर हम बात करें गोल्ड की तो कुछ गोल्ड क्या है, सिल्वर, यानी कुछ सोना चांदी है। तो देखिए ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर हम बात करें, इसको हम मान लेते हैं फैमिली ए, इसको हम मान लेते हैं फैमिली बी। तो देखिए यहाँ पे फैमिली ए के बड़े मेंबर का झगड़ा किसके साथ में है, फैमिली बी के साथ में। तो ऑब्वियस सी बात है जो एस है यानी कि जो सोना है वो भी क्या है, फैमिली ए का छोटा मेंबर है। तो यानी कि प्लेटिनम में आने वाला हर एक चीज कभी भी चांदी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि प्लेटिनम ही चांदी नहीं है। क्लियर? तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो कुछ सोना चांदी है, ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। फिर आपको बोला है कोई चांदी सोना नहीं है, यानी कि कोई भी चांदी की अगर हम बात करें कि कोई भी चांदी की बात करें ये सोना नहीं है, तो ये बात क्या है, हंड्रेड परसेंट ट्रू होगी। क्यों होगी ट्रू? क्योंकि अगर हम बात करें चांदी की तो चांदी को सोना होने के लिए, यानी कि यहाँ पे चांदी को क्या होने के लिए, सोना होने के लिए पहले क्या होना पड़ेगा, प्लेटिनम का पार्ट होना पड़ेगा। और जब तक ये प्लेटिनम का पार्ट नहीं हो सकता तब तक ये सोना नहीं हो सकता। और ये प्लेटिनम का पार्ट हो जाए ऐसा पॉसिबल नहीं, क्योंकि बोला गया कि कोई भी प्लेटिनम क्या नहीं है, चांदी नहीं है। तो ये बात क्या है आपकी सही है कि कोई भी चांदी आपकी सोना नहीं है। क्यों? क्योंकि चांदी अगर आपके सोना होना है तो पहले उसको प्लेटिनम का पार्ट होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो ये बात क्या हो गई, सही हो गई। यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपका जो स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन पर बेस्ड है। और आप क्या करते हैं, कई बार स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन पर बेस्ड क्वेश्चन को भी वेन डायग्राम की हेल्प से सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो कई बार तो ये बन जाते हैं, लेकिन कई बार नहीं बनते हैं, या कई बार आप गलतियां कर देते हैं। तो ऐसा क्या आ जाता है वहां पे कि आप कई बार उसका प्रॉपर तरीके से वेन डायग्राम नहीं बना पाते। तो देखिए स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन को स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन के कॉन्सेप्ट से ही आप सॉल्व करिए। कोशिश करिए कि आप उसको बिना वेन डायग्राम के ही सॉल्व करें। और जो आपके सिलॉक्स के क्वेश्चन है, सिलॉक्स के क्वेश्चन में आप वेन डायग्राम की हेल्प ले सकते हैं। हालांकि मैं यहाँ पे आपको इसको वेन डायग्राम से भी सॉल्व करके दिखाऊंगा। जैसे बोला है सभी दार्शनिक क्या है, पुरुष है, और सुकरात एक दार्शनिक थे। जब सभी दार्शनिक पुरुष है और सुकरात क्या थे, एक दार्शनिक थे, तो अगर आप थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट लगाएंगे, थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे, तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है पहला निष्कर्ष सुकरात पुरुष थे, तो ये बात क्या हो जाएगी, सत्य हो जाएगी। यानी कि अगर हम बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो देखिए बोला है सभी दार्शनिक क्या है, पुरुष हैं, तो ये हो गए आपके दार्शनिक और ये हो गए आपके पुरुष। अब सुकरात क्या थे, एक दार्शनिक थे, तो ये हो गए आपके सुकरात। अब बताओ, जैसे कि मैंने कहा कि मैं इस समय पे अगर रायपुर में हूँ, रायपुर कहाँ है, Chhattisgarh में है, Chhattisgarh कहाँ है, इंडिया में है, और अगर मैं कहूँ कि मैं इंडिया में हूँ तो क्या गलत है। इन द सेम वे यहाँ पे बोला जा रहा है कि सभी दार्शनिक क्या है, पुरुष है, और सुकरात एक दार्शनिक थे, तो ऑब्वियस सी बात है सुकरात भी क्या थे, पुरुष थे। ये बात क्या है, सत्य है। लेकिन यहाँ पे बोला है महिला दार्शनिक नहीं हो सकती, तो इसके बारे में अपने को कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, और जो इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ओनली कंक्लूजन वन मार्क करेंगे। क्लियर?
चलिए नेक्स्ट वन। अब यदि मैं यहाँ पे अगले प्रश्न की बात करूं तो बोला है वह बुद्धिमान है तो वह परीक्षा में पास हो जाएगा। अब इसका आप वेन डायग्राम कैसे बनाएंगे, ठीक है ना, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा काफी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें यदि वह बुद्धिमान है, यहाँ पे आपको कंडीशन दे दी गई है इफ, यानी कि यदि वह बुद्धिमान है तो वह परीक्षा में एग्जाम पास करेगा। अब यदि वह बुद्धिमान है तो, तो वो बुद्धिमान है कि नहीं है ये हमें नहीं पता है। यानी कि हम बात करें परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए बुद्धिमान होना आवश्यक है, तो ऑब्वियस सी बात है क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि यदि वह बुद्धिमान है तो परीक्षा में पास हो जाएगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए बुद्धिमान होना क्या है, आवश्यक है। नेक्स्ट वन बोल रहा है वह परीक्षा उत्तीर्ण करेगा, तो हमें यही नहीं पता कि वह बुद्धिमान है कि नहीं है, तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि वो परीक्षा उत्तीर्ण करेगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सही विकल्प की तो हो जाएगा केवल एक आपका जो विकल्प है, यानी कि निष्कर्ष केवल एक जो है वो क्या करता है, अनुसरण करता है। तो अगला क्वेश्चन आपका बेस्ड है किस पर, statement and course of action पे। किस पर बेस्ड है, statement and course of action पे बेस्ड है। यहाँ पे आपको दिया गया है क्वेश्चन, लेकिन इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ statement and course of action का। तो देखिए कोर्स ऑफ एक्शन की हम बात करते हैं जब, तो क्या होता है कि जब आपके पास कोई समस्या होती है तो आप उसके उस पर बेस्ड क्या करते हैं, एक्शन की बात करते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं कि अपना एक छोटा सा इंसिडेंट अगर मैं बताऊं जो आपसे शेयर करना चाहूंगा यहाँ पे। एक बार क्या था कि क्लास में काफी ज्यादा मतलब स्ट्रेंथ थी और हम लोग पढ़ रहे थे काफी, और उस, उस बीच क्या हुआ कि इतनी ज्यादा स्ट्रेंथ थी, बिल्कुल स्पेस ना होने के कारण गर्मी बहुत ज्यादा, और कारण ये था कि एसी काम नहीं कर रहा था। लॉजिकल रीजनिंग स्टार्ट किए थे कोर्स ऑफ एक्शन पढ़ाना, तो मैंने वहाँ पे बच्चों से पूछा, कई सारे बच्चों से कि बताओ जैसे कि अभी एसी यहाँ का खराब है, एसी काम नहीं कर रहा है, तो आप लोगों की तरफ से क्या क्या यहाँ पे एक्शंस आने चाहिए। तो भाई अब बंदे तो बंदे, बंदियां तो बंदियां, है ना, अपने अपने सबने क्या किया, ओपिनियन देना शुरू करे। किसी ने बोला कि आ, हम मैकेनिक बुलाएंगे, किसी ने कहा हम खुद ही खोल करके बना लेंगे, है ना। किसी ने कहा कि सर क्लास शिफ्ट कर लेते हैं। तो मैंने कहा भाई देख, अगर तेरे को मैं बैंकिंग में मतलब अगर तू सेलेक्ट भी हो जाता है, है ना, कोई ब्रांच मिलती है भाई, कल को आपको हम अगर बना देते हैं ब्रांच मैनेजर, एसी खराब हो जाता है तो तुम कहोगे हम ब्रांच ही शिफ्ट कर लेते हैं, है ना। तो ये तो आपका प्रॉपर कोर्स ऑफ एक्शन नहीं हुआ। यानी कि वहां पे कुछ बच्चों के सही भी वहां पे रिप्लाई आए, जैसे कि उन्होंने बोला कि हम मैनेजमेंट से क्या करेंगे, इसकी शिकायत करेंगे जिससे कि वो आने वाले टाइम पे इसको ठीक कर सके। तो इसी प्रकार हम कोर्स ऑफ एक्शन, जैसे मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो जाता है रोड पे, आप देखते हैं किसी का अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो वहां पे कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, यानी कि हम कहें कि उसको हम वित्तीय सहायता प्रोवाइड करा दें, या कोई कहे कि कुछ, वहां पे तरह तरह के एक्शन आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि बंदे के जेब में मोबाइल है लेकिन वो बगल वाले से कहेगा एंबुलेंस बुला भाई तू, है ना, उसमें भी पैसे लगते हैं, टोल फ्री नंबर पे भी कॉल करने में जैसा लगता है कि पैसे लगते हैं। तो तरह तरह के आपको कोर्स ऑफ एक्शन देखने को मिलेंगे। एक बंदा क्या करता है, फर्स्ट एड प्रोवाइड कराता है, एक बंदा क्या करता है, फर्स्ट एड प्रोवाइड कराता है। तो भाई at a time of accident अगर उसको आप फर्स्ट एड प्रोवाइड कराते हैं तो वहां पे वो क्या हुआ, best way to deal with the situation. तो उसी प्रकार यहाँ पे आपको कुछ समस्याएं दी गई हो, होंगी और अगर हम बात करें समस्याओं की तो समस्याओं से निपटने के लिए उस समय पे जो आपको इनिशिएटिव लेना चाहिए, जो आपको वहां पे प्रयास करने चाहिए, उन हम प्रयासों की बात करेंगे। यानी कि वहां पे जो आपके एफर्ट्स होंगे वो बेस्ड होंगे किस पे, समस्या पर आधारित होंगे। चलिए तो अब हम आते हैं क्वेश्चन पे। अगर हम क्वेश्चन की बात करते हैं तो कथन दिया है शहर के वार्ड एक्स में बड़ी संख्या में लोगों को घातक मलेरिया से पीड़ित पाया गया। चलिए अब ये कहीं ना कहीं क्या है, एक समस्या है। अब हम अगर समस्या पे बात करें तो समस्या है तो उसका समाधान या उस पे हमें बेस्ट इनिशिएटिव क्या क्या लेनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। तो बोला है शहर के नगर पालिका प्राधिकरण को वार्ड एक्स में व्यापक धूमन करने के लिए तत्काल कदम उठाने चाहिए। यानी कि जो आपका फॉगिंग कराते हैं ना, जो धुआं आपने देखा होगा गली गली मोहल्ले मोहल्ले में लोग जा करके, जहाँ पे बड़ी गाड़ियां नहीं पॉसिबल होती तो वहाँ पे बाइक से लोग या पैदल भी लेकर के इस तरीके से धुएं का छिड़काव करते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो मॉस्किटो से क्योर करने के लिए ये आपका बिल्कुल एक सही एक्शन है जो कि लिया जा सकता है या लिया जाना चाहिए। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, क्षेत्र के लोगों को मच्छर के काटने से बचने के लिए कदम उठाने की सलाह दी जानी चाहिए। तो ये भी कहीं ना कहीं आपका क्या है, एक सही कोर्स ऑफ एक्शन है कि उनको क्या करना चाहिए, अवेयर करना चाहिए, जिससे वो क्या कर सकें, मच्छर के काटने से खुद को सुरक्षित रख सकें। यानी कि यहाँ पे यदि हम बात करें तो आपके जो दोनों ही कोर्स ऑफ एक्शन है, एक और दो, दोनों ही क्या है, सही है। बात कर लेते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट प्रॉब्लम की या फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपको दिया है, देश के कई हिस्सों में गंभीर सूखे की सूचना है। अब भाई साहब सूखा पड़ जाता है, बाढ़ आ जाती है, आग लग जाती है, तरह तरह की समस्याएं आपको देखने को मिलती हैं। तो उस पर हम क्या करेंगे, उस पर बेस्ड हम एक्शन की भी बात करेंगे। तो यहाँ पे बोला है सरकार को प्रभावित लोगों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए तुरंत व्यवस्था करनी चाहिए। ध्यान दीजिएगा, एक तो आपका ये हो गया। अगला देखते हैं, लोगों और मवेशियों को बचाने के लिए भोजन, पानी और चारा तुरंत इन सभी क्षेत्रों में भेजा जाना चाहिए। ये तो आपका डेफिनेटली क्या होगा, सही होगा ही होगा। भाई साहब अगर देखो, जैसे अभी ऑस्ट्रेलिया में जंगल में आग लगी थी रिसेंटली, तो क्या करोगे? अब यहाँ पे सबसे बड़ी चीज बोल रहा है कि केवल इंसानों के लिए ही नहीं, जानवरों की भी बात कर रहा है। और वहां पे वित्तीय सहायता की हम अगर बात करें तो वित्तीय सहायता जब आपके पास बेसिक वहां पे नीड्स की जो चीजें हैं वही अवेलेबल नहीं होंगी तो वित्तीय सहायता का लेकर के करेंगे क्या? वो भी यहाँ पे दूसरा एक आपको शब्द देखने को मिल रहा है, तत्काल।
यानी कि अगर हम इमीडिएट यहाँ पे आपको तुरंत देखने को मिला एक वर्ड, यानी कि अगर हम बात करें तो जो गिवन यहाँ पे ऑप्शन है ये फर्दर एक्शन हो सकता है, हम मान सकते हैं कि आपका क्या होगा, फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन होगा। लेकिन अभी अगर समस्या के हिसाब से यहाँ पे देखें तो समस्या के हिसाब से क्या आपका जो ऑप्शन नंबर टू है वो क्या है, best way to deal with the situation, यानी कि ये सबसे बेहतर तरीका है अभी जो आपको समस्या है उससे निपटने के लिए आप किस प्रकार से सहायता कर सकते हैं, ना केवल लोगों की, क्योंकि सूखा पड़ा है तो केवल लोग ही प्रभावित नहीं होंगे, बल्कि वहां पे जो आपके मवेशी हैं, जो आपके जानवर हैं, वो भी क्या होंगे, प्रभावित होंगे। इसलिए यहाँ पे जो आपका सही विकल्प बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर टू। तो जैसा कि हम बात करें एफटीआर सीरीज की, तो एफटीआर सीरीज में रीजनिंग सेक्शन का ये आपका लास्ट सेशन था और उस लास्ट सेशन का ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए और सेशंस को लाइक शेयर जरूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, जिससे हम आपके लिए और भी बेहतर तरीके से वीडियोस बना सके। तो आज के लिए इतना ही, thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।